नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं Learn Well चैनल। तो दोस्तों, पिछले वीडियो में आपने देखा कि कैसे हमने Excel to Tally, Tally to WhatsApp और डैशबोर्ड का फीचर हमने चेक किया tally 4.0 के अंदर में, और काफ़ी प्यार दिया उस वीडियो पे आप लोगों ने। उस वीडियो को अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो तुरंत ही जाकर उस वीडियो को पहले देख लीजिए। फिर अभी ये करंट वाला वीडियो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, इसमें ये सारी चीज़ें आ रही हैं आपके सामने, ये सभी लिस्ट अपनी बनी हुई है। तो ये Additional Features हैं, काफ़ी कमाल के फीचर्स हैं दोस्तों, बहुत ही धमाकेदार फीचर्स हैं। तो अभी आप ये वीडियो जब आगे देखेंगे पूरी वीडियो तो आपको समझ में आएगा कि कितनी अच्छी चीज़ें इसके अंदर आ चुकी हैं tally 4.0 के अंदर में। तो दोस्तों अभी से लाइक कर दीजिए वीडियो को और चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये मेरे पास में स्क्रीन आ गई है tally 4.0 की। तो यहाँ पे अगर अपन चलते हैं इधर हेल्प में जाके इधर अबाउट में चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पे आपको लिखा मिल जाएगा रिलीज 4.0 बीटा लेटेस्ट करके है। ये आपको शायद कुछ ही दिनों में मिल जाए या नवंबर के फर्स्ट वीक तक में। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं अपना G S T R three B से। तो थ्री बी में क्या क्या चेंजेज हुए हैं वो अपन देख लेते हैं, उसके बाद फिर अपन G S T R one का चेंजेस देख लेंगे, फिर उसके बाद इनवॉइस में क्या चेंजेज हुए हैं, प्रिंटिंग वगैरह में क्या चेंजेज हुए हैं, और उसके अलावा और इम्पॉर्टेंट अदर फीचर्स कौन-कौन से हैं जो आपको चेक करने चाहिए। इसमें फीचर्स तो काफ़ी सारे ऐड हुए हैं, लेकिन जो मैं आपको फीचर्स बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो आपको जानने ज़रूरी हैं। ठीक है, तो G S T R three B से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे डिस्प्ले में चलते हैं, स्टेचुरी डिटेल में चलते हैं, इधर अपना थ्री बी रिपोर्ट में चले जाते हैं G S T R three B में। तो अब यहाँ पे आपको क्वार्टरली जी एस एन एक्सपोर्ट करने के लिए मिल जाएगा। अगर आप इधर एक्सपोर्ट में जाएंगे, यहाँ पे जी एस टी रिटर्न्स में जाएंगे और यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है। एक्सपोर्ट में आप कॉन्फ़िगर में जाएंगे, यहाँ पे आपको जे एस एन सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप एक्सेल सेलेक्ट करते हैं तो ये वाला ऑप्शन आपका इनेबल नहीं होगा, export a single file are. ठीक है, यहाँ पे आपको जेसन वाला ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट करना रहेगा। तो जैसे ही आप जेसन वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे ये ऑप्शन आपका इनेबल हो जाएगा, export a single file for the period. मतलब आप एक क्वार्टर का एक सिंगल जेसन फाइल एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अभी तक ये चीज़ नहीं था, ये अपना नया यहाँ पे ऐड हो चुका है थ्री बी के अंदर में। और दूसरा चीज़ दोस्तों, मैंने एक बीच में एक tdl भी आपको बना के दिया था कि G S T R three B में अपना जी एस टी नंबर नहीं आता है, वो जी एस टी नंबर अभी यहाँ पे ऐड हो चुका है, लेकिन अभी यहाँ पे मेन स्क्रीन पे आपको नहीं दिख रहा है। अगर आप एफ ट्वेल्व प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको शो पार्टी GSTIN करके ऑप्शन मिल जाता है। और भी इसमें चीज़ें कुछ सॉल्व कर दी गई हैं। पहले जो अपन ट्रांजैक्शन करते थे किसी अलग-अलग सेक्शन का, मान लीजिए अलग-अलग सेक्शन से अपन ट्रांजैक्शन करते थे तो उसमें टैक्स अमाउंट डबल हो जाता था उसका। एक ही इनवॉइस में अलग-अलग सेक्शन का है तो G S T R three B में टैक्स अमाउंट डबल दिखता था, जो अभी वो चीज़ सॉल्व हो चुका है, अभी इसमें नहीं आएगा। और उसके अलावा अगर आप यहाँ पे नेचर व्यू में जाएंगे, G S T R three B report अभी अपनी ओपन है, यहाँ पे आप अगर नेचर व्यू में जाएंगे तो नेचर व्यू में ये थोड़ा सा अभी अच्छा सा रिपोर्ट अपने को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और इसमें सारे डिटेल्स आपके आ जाते हैं, इनपुट टैक्स क्रेडिट अलग अलग, ये लाइबिलिटी इंक्लूडेड, आउटवर्ड, ये सारी चीज़ें चार्ट बन के आपका अच्छे तरीके से आ रहा है। तो ये काफ़ी स्मूथली बढ़िया दिख रहा है और फास्ट ओपन हो रहा है अभी।
और भी इसमें एक चेंजेज हुआ है दोस्तों G S T R three B में, जो अपन रिवर्स चार्ज कैलकुलेशन का एंट्री करते थे। तो जो पहले आप सर्विस की एग्जाम परचेज एंट्री लेते थे दोस्तों आपका यहाँ पे रिवर्स चार्ज के लिए, तो ये तो था अपना दोस्तों G S T R three B से रिलेटेड चीज़ें। यहाँ पे आपका ये सारी चीज़ें जो चेंजेज हुई हैं, कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स। अब G S T R one में चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे G S T R one में क्या क्या चेंजेज हुए हैं वो देख लेते हैं। तो G S T R one में सबसे पहले जो आपका चेंजेज है यहाँ पे डॉक्यूमेंट समरी में आएगा। तो डॉक्यूमेंट समरी में आ जाएंगे, इधर आपका कैंसिल्ड का ऑप्शन अभी इनेबल हो चुका है। इसमें दो वाउचर अपने कैंसिल्ड हैं वो दिख रहे हैं। पहले हम लोग क्या करते थे, कैंसिल वाउचर की एंट्रीज़ को यहाँ पे नहीं शो कर पाते थे, लेकिन अब आपका यहाँ पे अलग से शो करेगा कि आपको दिखेगा अपने कितने कैंसिल्ड वाउचर हैं। और बाकी यहाँ से आप अंदर जाके जो डिटेल आपको दिखता है वो डिटेल आपको इधर दिख जाएगा इधर। तो ये तो हो गया अपना G S T R one का कैंसिल्ड वाला ऑप्शन। और दूसरा जो इसमें है अपना एच एस एन समरी में अगर आप जाएंगे तो एच एस एन समरी में जाने के बाद में यहाँ पे आपको डिटेल के साथ में टोटल वगैरह ये सारी चीज़ें दिखेंगी कि अपना कौन सा क्या एच एस एन कोड है, उसका क्या चीज़ें हैं, ये तो सब पहले से दिखता था। यहाँ पे टोटल वगैरह भी आएगा। आप इसको एक्सेल या सी एस वी फॉर्मेट में एक्सपोर्ट कर, कर सकते हैं, तो कुछ इस तरीके से भी निकल आएगा। तो इसमें जी एस टी का जो टोटलिंग वगैरह यहाँ पे जी एस टी अमाउंट वगैरह ऐड कर दिया है, काफ़ी अच्छा हो गया है। तो ये तो था दोस्तों अपना G S T R one में अपडेट। और भी अपडेट्स हैं इसमें, धीरे धीरे करके आपको आगे डिटेल्ड में पता चलते जाएंगे। तो अपना थ्री बी और G S T R one का हो गया। अब इसमें अपन चलते हैं इनवॉइस से रिलेटेड क्या अपडेट है। इनवॉइस से रिलेटेड अपडेट काफ़ी बढ़िया लगा मुझको। तो क्या होता है, अपन आउटस्टैंडिंग वगैरह जो कलेक्ट करते हैं पार्टियों से, उससे रिलेटेड भी काफ़ी अच्छे अपडेट हुए हैं। तो अगर अपन चलते हैं यहाँ पे एक इनवॉइस में, इधर मैं एक पार्टी में इनवॉइस में चले जाता हूँ, यहाँ मैं प्रिंट में चला जाता हूँ और इसका मैं प्रीव्यू आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे प्रीव्यू में आपको दिख जाएगा इधर प्रीवियस एंड करंट बैलेंस करके। इसका भी मैंने tdl बना के पहले डाला हुआ है, प्रीवियस एंड करंट बैलेंस करके उसमें क्या-क्या बचा हुआ है उसको आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्रीवियस एंड करंट बैलेंस का ऑप्शन इनेबल हो चुका है। अगर इसको आपको इनेबल करना है यहाँ से, मान लीजिए आपका प्रीवियस करंट बैलेंस वाला नहीं दिखता ऑप्शन, तो यहाँ पे आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं प्रिंट के अंदर में। तो इधर शो मोर कर देंगे। शो मोर करने के बाद में और थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे जहाँ पे पार्टी डिटेल अपना आता है। तो ये पार्टी डिटेल्स के पास में यहाँ पे दिया हुआ है show buyers and show previous and current balance of ledger करके। तो इसको आप यस कर देंगे। यस करने के बाद में जब भी आप प्रिंट निकालेंगे तो यहाँ पे आपको प्रीवियस और करंट बैलेंस पार्टी का दिख जाएगा। तो दोस्तों ये तो प्रीवियस एंड करंट बैलेंस दिख रहा है भैया आपका ये पुराना बैलेंस था, अभी करंट बैलेंस ये हो गया। इनवॉइस कटने के बाद में आपको ये पेमेंट करना है। अब पेमेंट तो करना है, लेकिन अभी अगर पार्टी पेमेंट तुरंत करना चाहे तो कहाँ करेगा? इसमें आपका तो कहीं बैंक डिटेल ही नहीं डला है इनवॉइस में। आप बैंक डिटेल इनेबल भी कर सकते हैं कॉन्फ़िगर में जाके, लेकिन वहाँ पे अगर पार्टी आपको तुरंत ही पेमेंट करना चाहे क्यूआर कोड के थ्रू, आजकल यूपीआई के थ्रू, ये सारे बहुत सारे ऑप्शन आ चुके हैं लेटेस्ट वाले। तो लेटेस्ट ऑप्शन यहाँ पे हम लोग कैसे लेके आएंगे? जी हाँ बिल्कुल, ये फीचर भी इसमें टैली ने दे दिया है कि आप यहाँ पे क्यूआर कोड ऐड कर सकते हैं पेमेंट वाला।
तो कैसे करेंगे दोस्तों क्यूआर कोड ऐड? तो सबसे पहले आपको टैली में एकदम मेन स्क्रीन पे आ जाना है। उसके बाद चले जाएंगे यहाँ पे एफ इलेवन फीचर के अंदर। एफ इलेवन फीचर में जाएंगे तो यहाँ पे अदर्स वाले सेक्शन में एकदम लास्ट में अदर्स का section enable payment request to share payment link QR code करके है। तो इस ऑप्शन पे आने के बाद में यहाँ पे आपको क्यूआर कोड को यस कर देना है। यस करेंगे, अब यहाँ से आपका डिटेल मांगेगा कि आपका मर्चेंट प्रोफाइल क्या है क्या है आप अपना डिटेल इधर डाल दीजिए। जैसे मैं अपना ये डिटेल डाल देता हूँ, ये मेरा कंपनी की डिटेल है या मेरा पर्सनल डिटेल है। अब इधर तीन ऑप्शन आते हैं, लिस्ट ऑफ पेमेंट्स मेथड। आप पे यू के थ्रू, रेजर पे के थ्रू, यूपीआई के थ्रू कर सकते हैं। तो पे यू और रेजर पे ये अपने पेमेंट गेटवे हैं, तो ये आपसे कमीशन चार्ज करते हैं। जैसे मान लीजिए आपको कस्टमर ने पेमेंट कर दिया दो हज़ार रुपये, तो इन लोग आपके पास में पेमेंट करेंगे, लेकिन दो हज़ार में कुछ कमीशन भी कट जाएगा आपका। तो दो हज़ार में आपको समथिंग अट्ठारह सौ रुपये मिल जाएगा। तो ये दोनों ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं, ये ऑप्शन है, लेकिन यूपीआई वाला ऑप्शन सबसे बढ़िया है। इसमें आपका कोई भी पैसा कमीशन वगैरह कुछ नहीं कटने वाला है। तो अपन यूपीआई का ही ऑप्शन इधर यूज करते हैं। यहाँ पे यूपीआई आईडी आपको डाल देना है। यूपीआई आईडी आप जो भी यूज करते हैं आपका, जैसे फ़ोनपे या गूगल पे, तो वहाँ पे यूपीआई आईडी दी रहती है। तो कुछ इस टाइप से रहता है। जैसे मेरा ये मोबाइल नंबर हो गया at the rate Y B L करके, तो ये अपनी इस तरीके से U P I I D लिखी रहती है, आई सी आई सी आई लिखा रहेगा या एक्सिस लिखा रहता है। उसके बाद आपको मर्चेंट नेम क्या रखना है, आप कंपनी का नेम रख सकते हैं यहाँ पे मर्चेंट नेम में, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं, क्रिएट अनदर मर्चेंट प्रोफाइल। यहाँ पे अगर आपको दूसरी और आईडी ऐड करनी है तो यहाँ पे आप नो जहाँ पे किया हुआ है एक बार बैक करेंगे तो इस पे आ जाएंगे और इसको यस करके आप एक नई आईडी भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे आप एक्सेप्ट करेंगे दूसरी आईडी क्रिएट करने के लिए वापस से ओपन हो जाएगा, दूसरी आईडी भी आप क्रिएट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो अब बाहर चलते हैं और इसको सेव कर देते हैं। तो हमारी अभी यूपीआई आईडी जो है वो क्रिएट हो चुकी है। अगर अभी अपन प्रिंट लेने चलेंगे तो क्या यहाँ पे दिखेगा? अभी नहीं दिखेगा, ठीक है। क्यों नहीं दिखेगा? क्योंकि अभी और भी इसमें सेटिंग्स हमें करनी है। अभी मेरा ये सेल्स वाउचर है तो सेल्स वाउचर के अंदर मुझे जाके सेटिंग कर देनी है। तो यहाँ चलते हैं वाउचर टाइप के अंदर में, आप जैसे सेल्स वाउचर के अंदर में बनाते हैं तो यहाँ पे सेल्स वाउचर के अंदर में चले जाएंगे। यहाँ पे सबसे नीचे में आपको दिख जाएगा इधर व्हाट्सअप वाला फीचर भी है, आपको तुरंत वाउचर सेव करने के साथ में व्हाट्सअप फीचर भी यहाँ से भेज सकते हैं। और यहाँ पे उसी के ऊपर में जस्ट लास्ट में generate payment link QR code after saving voucher करके ऑप्शन है, इसको हमें यस कर देना है दोस्तों। यहाँ पे यस करके इसको सेव कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका सेव होने के बाद में अब जब भी आप वाउचर क्रिएट करेंगे, जैसे मान लीजिए ये मेरा वाउचर हो गया, अब मैं इसको सेव करता हूँ क्रिएट करके, तो अब यहाँ पे अपने को ऑप्शन मिल जाता है do you want to generate payment link QR code करके, तो इसको आप यस कर देंगे। तो अब यहाँ पे आपका एबीसी पार्टी का इक्कीस हज़ार ये इतने का आपको पेमेंट लिंक भेजना है क्या, ठीक है। तो यहाँ पे आप इंटर करेंगे, एक्सेप्ट करा देंगे, क्यूआर कोड जनरेटेड सक्सेसफुली का मैसेज आ गया अपना।
ठीक है दोस्तों, अपना क्यूआर कोड सेव हो चुका है, जनरेट हो चुका है। अब अपन अगर इसको जाएंगे प्रिंट करने के लिए तो यहाँ पे अपन चलते हैं कॉन्फ़िगर के अंदर में। कॉन्फ़िगर में आपको एक बार फिर से कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। यहाँ पे आपका अब पेमेंट रिक्वेस्ट डिटेल करके जो आ रहा है ये चीज़ आ चुकी है। तो मेथड आप पेमेंट रिक्वेस्ट यहाँ पे इंटर करेंगे। अब इसमें आपको ये सारी चीज़ें दिख रही हैं, लिंक आपको भेजना है, पेमेंट लिंक, लिंक और क्यूआर कोड दोनों भेजना है कि सिर्फ आपको क्यूआर कोड बस भेजना है। तो यहाँ पे अपन link and QR code select करते हैं, इसको सेव करते हैं, यहाँ पे आ जाते हैं प्रीव्यू में। तो अब चलते हैं प्रीव्यू में देखते हैं। तो आप अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, इधर अपना ये जो स्कैन टू करके यहाँ पे स्कैन टू पे करके लिखा हुआ है, इधर अपना क्यूआर कोड आ रहा है कुछ इस तरीके से। तो ये तो आपका प्रिंट में निकल जाएगा इस तरीके से। और आप इसको अगर पीडीएफ में एक्सपोर्ट भी करना चाहते हो तो उसमें भी एक्सपोर्ट करके भेज सकते हो पार्टी को। अगर पीडीएफ में अपने को निकालना है तो देखते हैं किस तरीके से वहाँ पे निकल के आएगा। तो यहाँ भी आपका सेम वैसे ही जैसे प्रिंट में निकलेगा वैसे ही आपका यहाँ पे पीडीएफ में भी दिख रहा है दोस्तों। इसके अलावा अगर आप मल्टी इनवॉइस भी प्रिंट करते हैं, मल्टी प्रिंट ऑप्शन भी चूज करते हैं तो आपका सभी इनवॉइसेज में क्यूआर कोड निकल जाएगा, वहाँ भी ऑप्शन मिल जाएगा आपको सेट करने के लिए। आप कैश की बिलिंग करते हैं, मान लीजिए ये तो अपना पार्टी का बिलिंग हो गया, आप पार्टी को क्यूआर कोड भेज रहे हैं। अगर आप कैश बिलिंग भी करते हैं तो आपका कैश में भी क्यूआर कोड आ जाएगा। मान लीजिए मैं इसको कैश कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ भी आपको पूछ रहा है do you want to generate QR code, yes कर देंगे। अब यहाँ पे आपको पार्टी नेम नहीं लिखने की ज़रूरत है, आप यहाँ पे कैश लिख सकते हैं, ठीक है। क्यूआर कोड जनरेट हो गया, कैश वाले में चलते हैं और इसकी इनवॉइस भी जो आपको निकल के आएगी, यहाँ भी आपको क्यूआर कोड दिख जाएगा दोस्तों कैश वाले में भी। तो सेम अपना वही प्रोसेस रहता है। तो ये हो गया अपना क्यूआर कोड से रिलेटेड, इनवॉइस से रिलेटेड चीज़ें। और भी इसमें बहुत सारे अपडेट्स आए हुए हैं, जैसे आपका इसके अगर और भी अदर फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। ये मैंने यहाँ पे डिटेल में लिख के रखा हुआ है। तो कुछ इस तरीके से थे अपने फीचर्स। यहाँ पे थ्री बी हो गया, अपना इनवॉइस से रिलेटेड फीचर हो गया, G S T R one से रिलेटेड हो गया। मोर अदर फीचर्स में G S T ledgers in R C M and transactions with unregistered dealer, U R D वाले में अपडेट है। You can now add G S T ledgers in the R C M purchase vouchers and purchase from the U R D and rest assured these voucher will be included in the return. तो जो रिवर्स चार्ज वाला परचेज था उससे रिलेटेड ये चीज़ हो गई। उसके बाद फिर updation of G S T amount after overriding G S T rate. इसमें अपन जैसे वाउचर ये क्रिएट करते हैं, इनवॉइस क्रिएट करते हैं, तो इसमें ओवरराइड का ऑप्शन भी अपना इनेबल हो जाता है। तो इसमें अपने को जहाँ पे ये कॉमन लेजर वाला ऑप्शन है ये अपने को यूज करना पड़ता है। तो इसमें ओवरराइड का ऑप्शन मिलता है कि आप अंदर जैसे जाते हैं ओवरराइड आपको इनेबल करना पड़ता है पहले एफ इलेवन में जाके, और अंदर जाके वहाँ पे आप एच एस एन कोड और बाकी चीज़ें आप जी एस टी डिटेल वगैरह डाल सकते हैं। तो ये ओवरराइड वाला फीचर हो गया। Printing of company, the G S T U I N number will now be printed in job work out order. जो लोग जॉब वर्क ऑर्डर बनाते हैं दोस्तों, मान लीजिए आपको कोई आपकी फैक्ट्री है, आप कोई सामान बाहर भेज रहे हैं जॉब वर्क के लिए, मतलब उसमें कुछ लेथ का काम हो गया, मान लीजिए कोई मशीन का सामान है, कुछ लेथ का काम हो गया, आप उसमें जॉब वर्क के लिए उस मशीन को आप बाहर निकाल रहे हैं, उसमें भी आपका जीएसटी नंबर शो करेगा। Purchase voucher with the same bill number entry कर सकते हैं आप। तो अगर आपका परचेज वाउचर है, एक से ज़्यादा आपको purchase voucher same bill number से रिकॉर्ड करना है तो वो चीज़ भी आप कर सकते हैं। वो आपका ट्रांजैक्शन जो भी आप करेंगे वो आपका रिटर्न में जाके इंक्लूड भी होगा। तो कभी-कभी क्या होता है, अपन परचेज वाउचर क्रिएट करते हैं, सेम सेम इनवॉइस नंबर आ जाते हैं सेम पार्टियों के, तो अगर आप चाहें तो उसको भी ऐड कर सकते हैं। Seamless creation of vouchers with GST data. Voucher creation with GST related information is lot smoother now as you will not face any challenges errors during voucher creation. तो आपका जो वाउचर क्रिएशन का ऑप्शन रहेगा, इसमें जो जीएसटी की चीज़ें रहेंगी वो सब कुछ फटाफट अपने आप ही वो कैलकुलेट करेगा, अपने आप ही सब कुछ सेलेक्ट करेगा। तो आपका जो वाउचर क्रिएशन का जो प्रोसेस है तो थोड़ा सा यहाँ पे स्मूथ कर दिया गया है। और क्या है, H S N S S C description and party G S T I N in Excel file exporter through O D B C. तो अभी तक क्या है, अपन ओ डी बी सी के थ्रू जो चीज़ें एक्सपोर्ट करते थे ना, उसमें H S N S S C और पार्टी का जी एस टी नंबर शायद कहीं पे छूट रहा था, तो वो चीज़ अब यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो आप एम एस एक्सेल वगैरह में जो फाइल एक्सपोर्ट करते थे ओ डी बी सी के थ्रू, जैसे मान लीजिए यहाँ पे अपन ओ डी बी सी के थ्रू यहाँ भी आप यूज़ कर सकते हैं कैलकुलेटर के अंदर में। तो यहाँ कैलकुलेटर में आपको ओ डी बी सी कैसे यूज़ करना है, तो इस तरीके से कुछ रहता है। मान लीजिए आपको लिखना है सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, जैसे मैंने यहाँ पे सेलेक्ट स्टार फ्रॉम लेजर किया तो मैं इस पे एंटर कर दूंगा तो यहाँ पे ओ डी बी सी के थ्रू ये सारा डिटेल इधर कलेक्ट करके लेके आ जाता है कि ये अपना लेजर से रिलेटेड सारा डिटेल मिल गया। तो इसकी मैंने बहुत अच्छी वीडियो बना के रखी हुई है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर जाके देखिए, तो ओ डी बी सी का आपको नॉलेज अच्छे तरीके से हो जाएगा। और इसमें अभी ये क्या बोल रहे हैं कि अपना H S N S S C और जी एस टी नंबर वगैरह भी ये सारी चीज़ें आप उठा सकते हैं। उसके बाद फिर है दोस्तों smooth running of Tally Prime irrespective of length of H S N S S C. तो अभी क्या होता था, अपना जो एच एस एन कोड है वो कभी-कभी बहुत लंबा हो जाता है। अपन जैसे एच एस एन कोड जो यहाँ पे डालते हैं आइटम का, या लेज़र में एच एस एन कोड डालते हैं, तो यहाँ पे आप एच एस एन डिस्क्रिप्शन वगैरह लिख सकते हैं अपने हिसाब से, जितना लंबा आप चाहें, 1024 वर्ड तक है समथिंग। और printing e way bill with e invoice, तो अब आप ई वे बिल के साथ ई इनवॉइस के साथ में भी प्रिंट निकाल सकते हैं। एफ ट्वेल्व में जाके आपको ये ऑप्शन इनेबल करना रहेगा कि आप ई वे बिल और ई इनवॉइस दोनों साथ साथ प्रिंट निकालना चाहते हैं। और इसके अलावा भी आपको एक यहाँ पे और चीज़ मैं एक बार अब इसमें और कुछ बताना चाहता हूँ। यहाँ पे हेल्प में चले जाएंगे, यहाँ पे आपको एक्सप्लोर मोर प्रोडक्ट्स करके दिख रहा है। तो ये टैली की तरफ से टैली एज और Tally Prime on A W S आया हुआ है। तो ए डब्ल्यू एस क्या है, वही अपना क्लाउड वाला, ऑनलाइन वाला ए डब्ल्यू एस, जैसे अपना अमेजॉन वगैरह जो A W S, service provide करते हैं क्लाउड का, तो उसी के बेस पे ये भी बना हुआ है। आप यहाँ पे एक ब्राउज करके भी टैली को ओपन करके चला सकते हैं। वहाँ पे आपको एक कंप्यूटर स्क्रीन मिल जाएगी। जैसे आप ब्राउज करेंगे ए डब्ल्यू एस टैली को, पे आपको एक कंप्यूटर स्क्रीन मिल जाएगी। उस कंप्यूटर स्क्रीन में टैली का लोगो रहेगा, आप वहाँ से टैली को एक्सेस कर पाएंगे दोस्तों। और दूसरा है दोस्तों यहाँ पे टैली एज। तो टैली एज के बारे में बता दूं दोस्तों, टैली एज क्या है, जैसे आपका डिजी लॉकर वगैरह नहीं होता, उसमें आप कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह रख सकते हैं, तो ये भी उसी टाइप का है। तो ये आपको कुछ है इस तरीके की सर्विस प्रोवाइड करेंगे। टैली एज डॉट इन पे आप जाके देख सकते हैं, आपको सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। तो जैसे इसमें आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपने सेव करके रखने हैं, कुछ फाइनेंशियल रिपोर्ट्स आपको रखनी है, तो इस तरीके से कुछ चीज़ें आपको फाइनेंशियल चीज़ों से रिलेटेड यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। ज़्यादा डिटेल में जाके आप पढ़ सकते हैं, वेबसाइट इनकी सर्च कर लीजिए। तो दोस्तों ये कैसी लगी वीडियो आपको ज़रूर कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए। मैं ऐसी चीज़ें आपके लिए लाता रहता हूँ। अभी तो बहुत सारी डिटेल्ड वीडियो इसकी आने वाली है टैली 4.0 के बारे में। इसके ऊपर बहुत सारे TDLs भी मैं लेके आऊँगा इसके मॉडिफिकेशंस के ऊपर में, और साथ ही इसका एक ह्यूज ट्यूटोरियल भी अलग से भी बनाऊंगा। जो नए यूजर्स हैं, बिगनर्स हैं, उनको जो जिसको जिसको टैली 4.0 सीखनी है उसके लिए अलग से एक ह्यूज वीडियो लेके आऊँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.